कि आज जो यह रिकोडिंग होने वाली है इस गाने का क्या टाइटल है किस तरह से मसרגा क्याने के का लए में ठेंटर। जो रिकोड़िंग हो रहे ही है सबसे पहले मैं अपना परिशय दे रहा हूँ मेरा नाम धीरजबर्मा और मैं डारेक्टर हूँ आज हमारी जो रिकोड़िंग हो रहे है तितली तु बन के उड़ चली है और उसके सॉंग के रिकॉर्डिंग पे हम आये हैं हमारे सिंगर हैं देव नेगी साब जो गाना गार है ये बड़ा ही प्यारा कॉंसेप्ट है तितली तु बनके उड़ चली एक बाप और बेटी की जर्णिंग हम इस एल्बम के माध्यम से दिखाना चाहते हैं कि एक बिदाई सॉंग है और बहुत ही खुब्सूरा सॉंग है और लिखा बहुत प्यारा लिखा गया है इसके शब्द इतने प्यारे हैं कि शायद मुझे लगता है कि ये लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगे हम लिर्क्स ट्राइटर्स आप से बात करना चाहेंगे कि क्या इसके कुछ लिर्क्स हैं आप कुछ बता पाएंगे और क्या इसमें अशन देशा देना चाहते हैं अभी नहीं तो रिलीस के बाद ही गाना तो उसा बाहर आएगा तो अच्छा रहेगा जी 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 ॏ अब इनकाफिं अब करना चाहेंगे इस गाने को है टैना चाहिंडर्स इसको सब्सक्तराइब बहुत ही लोगों की दिल को ठूने वाला गाना है और टाइम सी विदाई सांग को और भरत जी ने इतना अच्छा इसको लिखा इतने अच्छे वर्ट्स दियें गाने को तो मुझे बहुत अच्छा लगा इस गाने को बनाते हुए और सबने बहुत ही एंजोई किया बाकि जब सामने गाना आएगा तो आप लोग भी इसको सुन पाएंगे तो सर यह विदाई तो हमारे हां का कल्चर है एक बहुत बड़ा बड़ी चीज है तो उसके उपर गाने भी पहले भी आये हैं बट यह गाना मुझे लगता है कि कुछ अलग चाथ छोड़ेगा तो अगला सवाल हम सुरेजी से कड़ना चाहेंगे जो इस प्रोजिट के प्रडूशर किस तरह की डारेक्टर सब बता है ना तितली तू बनके उड़ चडी तो यह हमारे जो भरत जी बैठे हैं हमारे दोस्त भी है और भाई भी हैं इनके इतने शब्द हैं इनोंने अपने दिल से निकाले भाव भाव इनके दिल का वैसे तो जितने भी विदाई सोंग अभी तक आए हैं हम सब को नतमस्तक हैं, क्योंकि बेटियां तो सब एक जैसी होती हैं, लेकिन पहले गाना था बाबुल की दुआ है एक बार, बड़ा हिट हुआ था यह गाना, उसके बाद भी काफी सौंग आया, तो सब का हम स्वागत करते हैं, और सब का हम इज़त मान करते हैं, लेकिन जो इस वक्त लिखे है ना भरत जी ने यह शब्दों का जो उचारण किया ना शायद मेरे को लग रहा कि इन्होंने अपनी आत्मा से लिखे हैं वो शब्वानी से नहीं लिखे है इन्होंने अपनी शब्द बहुत ही बेहत्रीन शब्दों का उचारण किया है और इसको आज recording है देवनेगी साब कर रहे हैं और इसका हम फिल्मंकन 14 और 15 तारिक को मड़ में करेंगे और इसमें जो दुलहन के पापा का रोल है वो राजु खेर जी करेंगे और दुलहन की मदर का रोल जो है वो वैशनवी जी करेंगी और इसके अंदर में भी हमारे दो-तिन जगे बात चले जैसे हीना जी से बात चल रही है और भी कई लड़कियों से बात चले दुलन के रूप में तो नामचीन एक्टर ही रखेंगे हम उसके अंदर और इसमें ऐसा फील्ड डालेंगे हमारे डारेक्टर साब पहले भी फिल्म कर चुके हैं काफी और बहुत ही बहतरीन सोंग बना देखिए सबसे पहले मैं as a director मैं content पहले चुनता हूँ subject क्या है अगर हमारे subject अच्छे हैं प्यारे हैं तब ही हम artist के उपर जाते हैं हम पहले content पे ही और ये जो song है हमने lyrics देखने के बाद ही हमने decide किया कि हम इसको album के जरीए release करेंगे album बनाएंगे चुकि शब्द मुझे इतने अच्छे लगे और एक बेटी के प्रती बाप की क्या मतलब अब इक्षाए होती है कैसे बाप बेटी के जाने के बाद कैसे मतलब उस चीज़ को बरदाश कर पाता है कि बेटी को जिसको हमने पाला जिसको हमने बड़ा किया संभाला आज हमारे बतलब बगिया से चली जाएगी मैं कैसे रहूँगा तो ऐसे शब्दों का इन्होंने ऐसा जिक्र किया है हमारे भरत जी ने तो इस पे मैंने ये डिसिजन लिया कि हम एल्बम करेंगे बरत जी सभी लोग आपके लिर्स की काफी तारीफ कर रहे हैं आपका क्या अन्वा हो रहा इस प्रोजेट्ट पर लेकर और इससे पहले भी जो आपके अन्वा हो रहे क्रेपिया हमारे साथ शेयर कीजिए सब्सक्राइब बस लोगों को पसंदाने चाहिए अगर वह पसंद आ जाता है तो आई बिलीव सॉंग लिखना सक्सेस हो जाए तो इससे पहले के जो आपके अन्वा हो रहे हैं क्रेपिया उनके बारे में कुछ बत रहे हैं मेरा कोई अन्वा नहीं जी मैं तो इद्दम ही मुझे तो काफी सपोर्ट मिला तो पहले के 너 evidence मुझे तो कुछी नहीं पता है मुझे लिखना आता है जो का मुझे आता मैं करता हूं दिर्ची अभी बोलीवोड मे'RE को त्रेंड काफी ट्रेंट कर रहा हैं तो इस बारे में आपके क्या राय है कि वास्तों में बाइकोट से परेशान होना चाहिए या क्या कुछ नए उपाय किये जाएं ताकि इससे बचा जाएं अब देखिए तो अपनी अपनी सब की मानेताय है कौन कैसे सोचता है इस मैटर पर लेकिन इस पर मैं नहीं चाहता हूं कि मैं अपने टिपनी दूँ अब इस वक्त ऐसा है हमारा ध्यान पूरा अपने गाने पर है तितली तू बन के और चली निश्चित रूप से भाव पूर हम लोग अपने दे रहे हैं तो निश्चित रूप से सबको पसंद आ रहा है और उसके उपर सोने में सुहागा है जो हमारे मुजिक डारेक्टर परशान जी ने जो इसके अंदर संगीत दिया है ना वो बहुत ही बहतरीन संगीत देखिए एक ऐसा सैट सोंग नहीं कह सकते ह ना खुशी भी है दुलहन के चेहरे पर वो भाव है रोने का भाव है घर छोड़ने का है लेकिन एक जगह दुलहे को प्राप्त करने का पती के घर भी जा रही है यह खुशी भी है और गम भी है वो इतना बहतरीन फिलमंकन हम लोग करेंगे निश्चित रूप से सबको पस में कुछ बताएं सर एक विदाई सौंग है और यह गाना मुझे कली बेज दिया गया था सुनने के लिए तो बहुत ही बढ़िया गाना है और काफी टाइम बाद इसा गाना आ रहा है और गाने को कंपोज किया बशान जी ने बहुत अच्छा मुजिक दिया है और लिखा भ तो आज की डिट में आप गानों को किस तरह से चुनते हैं लिक्स के बेसेस पे म्यूजिक के बेसेस पे या अप एक जोना डिसाइड किये हूए है किस तरह से आप सरेकर ने गाना अच्छा होना चाहिए जाहे वो बीट नंबर है जाहे वो अभी जो विदाई वाला गाना ह तो यह वल्गेट ही नहीं होनी चाहिए और गाना अच्छा होना चाहिए उसी बेसेस में उसे चूज करता हूं तो इसके अलावा नेक्स्ट आपके कौन-कौन सर पुजे चल रहे हैं उनके बारे में बताना चाहेंगे सर तुजक तो चल रहे हैं बट रिवील नहीं कर सकता बट अब यह मेरा क्लाइगर में गाना है निकममा में टैटल ट्रेक था और काफी सारे अभी और यह कट पुतली में करके कली हमारा गाना रिलीज हुआ है जिसमें हमने फीचर भी किया है किस तरह के जोन वाले गाने आप सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं या आपको इंट्रेस्ट आता है या मुझे तो सभी तरह के गाने बसंद है और एक्चली बट जब से मेरे गाने बीट नमर में हिट हुए तो मोसली रोग उसके लिए बुलाते हैं बट जिनको पता है मेर कर सकता हूं तो अलग तरह के गानों के लिए बला जिसे विदाई सोंग ऐसी कोई ख्वाइश की इस तरह का कुछ नया कुछ आप करना चाहें वैसे तौप सभी तरह के सओंग कर चुके हैं लेकिन कोछ ऐसा पछा हो दिल में एसी कसा की वो इस तरह की आपको मिलें एसी कु सोच हो जिसमें, वो कुछ है मेरे, कुछ मुला अंदरोनी मेरे कुछ हैं प्रोजेक्ट, जो होफुली जल्दी बहार पर निकालेगा। तैंक यू बेरी कुछ